इस किचन की इंचेने को स्वागत है आज हम बनाएं बहुत ही स्वादिस्ट मठ्री हर चाय की चूश्किस के साथ साम को कुछ नो कुछ चाहिए तो हम चली बनाना शुरू करते हैं मठ्री हाँ पर एक पौव आटा लिए हैं चोटी कटूरी से में एक पौव आटा रखें दो बार लेंगे हम भर के एक कटूरी दो कटूरी ले चुके हैं यहाँ पस्वाद उसा नमक डाल देंगे अजवाण डालेंगे छोटी चमच से भर के एक चमच इसको हाथों से हल्का सकरस कर दें इस रसे है तेली की साहता से कलोंजी भी एक ही चमच भर के लेंगे यह कस्तूरी मेथी है तेन चमच डालेंगे मठी में कस्तूरी में थी बहुत ही अच्छा टेस्टर लाता है यहाँ काली मिर्च लिए है यानी गोल की लिए है एक चमच भर के निडियर चमच ले रहे हैं उसको दादरा मोटा ही कुट लेंगे बहुत ही टेस्टी बनेगा इसरे दरदरा कुट के दे दिजिएगा हलका सा स्पाइसी भी से लगेगा तो आप मोटा ही कुट लेंगे देखें इदम दरदरा कुट के रेडी हो गया है वो डाल देंगे सारे तो असा धनिया की बीज लेंगे दो चमच हम लोग धनिया की बीज को भी दरदरा कुट लेंगे हम लोग इसरे से हलका सा करस करेंगे तो अच्छा से धरदरा कुट आजाएगा कड़ा कड़ा दिख रहा है वो डाल देंगे सारे जितना मसाला डरीगा बहुत ही जादे स्वाधिश्ट बनेगा मठ्री मुम एक वर खाएंगे तो इसका स्वाध नहीं भूलनेगा अब इतना अच्छा लगेगा चाय के साथ यहां पर चिली फ्लेक्स भी हें के चमच डाल रहे हैं अच्छा समीक्स कर देंगे यहां पर मॉम डालने की बारी है तो पाँच बड़े चमच हम लोग मॉम डालेंगे अच्छा से मिक्स करेंगे एक भी गुठली नहीं रहने देंगे इतना मिलाएंगे कि हाथ में मुठी बांद के देंगे अच्छा से मुठी बंद हो गया इसके लिए हम सुसुम पानी यहां पर लगाएंगे एक पॉक के लिए कम से कम 10 चमच आपको पानी चाहिए तो एक ही बार में पानी थोड़ा साम दे रहे हैं धीरे-धीरे करके सामते जाएंगे मिक्स करेंगे दम हाड इसका आठा हम लोग को तयार करना है जितना हाड आठा और लाइब, उत्ना ही खसता आपका मैठरी बन के रिडी होगा इस तरह से हम हाड देखी हम ब्रो यहां तयार कर दिये हैं मैठ्री के लिए जितना खुर्दरा खुर्दरा देखने में लगेगा उतना ही अच्छा प्रमिट्री बन के रेडी हो जाएगा इस तरह से अभी से हम लोग डो तैयार कर दिये हैं इसको 10 मिनट ढख के छोड़ देंगे 10 मिनट रेडी हो गया हम लोगा इस तरह से आठा में लेशारे मसाले एकदम अंदर तक चले जाते है इसलिए 10 मिनट का इसे टाइम दीजिए अच्छा से गोला डेडी करेंगे बड़ा बड़ा हिसा कट करेंगे इसमें दो दो अचार हिसा कर लेंगे हम लोग मातरचारी हम लोग को हिसा बनाना है अब इसे चकला पर हम लोग बेलेंगे अच्छा तरह से बहुत ह्यार डो है देखी दिक्कत हो रहा है लेकिन इतना ही अच्छा से डो तैयार करेंगे हम लोग मठ्री का तभी बहुत यह अच्छा टेस्टी बनेगा मठ्री बनाने के रेश्पी परसांदा चाथ हमारे चैनल को कर आफ है लाग सच्छा पर करेंगे कर दोब लोग को बलाने करना जितना मोठ्री रहा हो नहीं स्वादिश्ट लगेंगे लिए धिन्यर एक महिन तक नहीं खराब होगा आप कहीं भी जाए तो चायकि चुछिट से साथ इंज्वाए कर सकते हैं आप कि बहुत ही स्वादिस बहुत ही खसता बना है आग पंदरा मिनिट में यह बनके रेडी होता है कि बहुत दिमाज में यह बनता है इसरा से पूटा मुझा खुट करेंगे हैं एक अगल बगल का हिस्टा को कट नियुकित का खुबसूरती यह तम अच्छा से बना रहे बिल्कुल बजार की तरह बिल्कुल इसको फेकेंगे नहीं इसको फी गोला तयार कर देंगे हम लोग इस तरह से बड़ा बड़ा हिस्सा में देखिए हम कट कर रहे हैं अब इल्कुल मोटा ही बेले हैं कि इस तरह से अगल बगल के सारे हिस्सों को कट कर दीजिए ताका आप मठी देखने बहुत खुब सूरत लगे हैं कि बाद में हम लोग इसका गोला बना की हुच कर लेंगे इस तरह से देखिए सब गोला हम लोग कट करके आपको दिखा रहे कि इतना अच्छा से चकला पर से निकल चुका है कि इसमें अच्छा से मूम पड़ चुका है अपकड़ा ही हम लोग गर्म करेंगे हलका ही एकदम दिमा आज पर गर्म करना है इदम बिल्कुल इसको तेज मत गर्म किजीगा तो इदम आपका मत्ठी बहुत खराब हो जगा हलका सा देखी डालने से हलका सा ही यह देखी आपको दिख रहा होगा बबल आ रहे हैं इसका मतर्द तेल हम्मरा रेडियो हो चुका है अलका ही दिमाच में हमको चाना इसलिए 15 मिनिट एक दम इसमें टैम लेगा गया कि मठ्षी बहुत हमलों का मोटा है अधिमा दिमाच में इसी तरह हमें बनाना है उलट उलट करते जाना है हर तरह कि आप मठ्षी खाईए इसे जो वीडियो आपके सामने आता उसे एक वर जरूर बनाए इस तरह से ट्राइब करें तभी तो बदल बदल के आपको मठ्षी खाने का मन करेगा और बनाते इसलिए जो एक वर बनाए अच्छा से बनाएं कि घड़ी के टाइम से देखके बना रहें यह बिलकुल एकदम 15 मिनट में एक बार यह बनके रिड़ी हुआ है इस रस बीच में हिलाते चलाते जाए तकि आपको मठ्षी एदम दोरों तरफ से पके रिड़ी हो जाए हलका सा कलरी चेंज होगा तक आपको मठ्षी बनके रिड़ी हो जागा देखते हैं इस शिर्फ ध्यान देना है कि आज एक दम धीमा रहे बिच-बिच में से हिलाते च लाते जाएं जलाते जाएं तकि दूरों तरब से किरिस्पी बनेगा कभी भी जल्दी से आज को बिल्कुल थेज भी ना करें दम धीमा धीमाज में जितना बनेगा उतना ही स्वाधिश च्रक हस्ता बनेगा मठरी आपका Hoard करना है यानि हलका गोल्डेन करना है इस से जाधा हम लोगो बिल्कुल नहीं करना है जितना मसाला दियें देख रहे हैं आप अच्छा से दीकी भी रहा है जितना देखने में सुन्दा लग रहा है उसे जादे खाने में स्वाधिश लगीगा काली मूर्ट से थोड़ा सा स्पाइसी हो जाता है या पचीली फ्लेक्स भी डाले हैं थोड़ा सा हरका स्पाइसी लगेगा लेकिन चाय के साथ बहुत ही अच्छा लगेगा कहीं भी हम लोग बाहर घूमने जाते हैं तो मनलै घर का समान नहीं मिल पाता है तो इस तरह से आप जरूर बनाएं, अपने साथ कहीं भी से दूर में ले जाएं, दूर पे जा रहें या कहीं घुमने जा रहें, कहीं भी ले जाएं, इस तरह से सारा बन के रेडियो के आप यहां पर हम लोग चाट मसाला दा लेंगे, छोटी चमस एक चमस भर के, तो सकाला नमक डालेंगे, चटपटा थोड़ा बना के से रेडि करेंगे, उसके बाद हम लोगी से हलका से मिला देंगे, इस तरह से, किंकी चाट मसाला मिसाले फ्लेवर और टेस्ट होते हैं, यह दम चटपटा बनके रेडि हो गया है, उसके बाद इसके जब भी मिलाएं मसाला तो गर्मा गर्मी मिलाएं, ता सारे मसाले ऐसे मिक्स हो जाते हैं, चिपक जाते हैं, अब दिखाते हैं आपको दोड़ की इस तरह से दिखी कितना खस्ता अच्छा से बनके रेडि हो गया है, इसी तरह से बनाएं,